आप सभी का हमारे क्लास में स्वागत है, Avinash tutorial. और लास्ट हम लोग तीन क्लासेस में बहुत सारे पॉइंट्स को कवर कर चुके हैं और ये रसायन का जो चैप्टर है रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण, उसमें तीन क्लासेस हो चुकी हैं। आज चौथी क्लास है और आज के क्लासेस में हम लोग ये समझेंगे कि रासायनिक समीकरण से प्राप्त होने वाली सूचनाएं। एक रासायनिक समीकरण लिखा लिखा हुआ है और इस रासायनिक समीकरण से हमें किस किस तरह की सूचनाएं हमें मिल पाती हैं। तो जो सूचनाएं हैं पहले हम ये आपको बता चुके हैं, फिर आपको बताते हैं कि रासायनिक समीकरण में जो बाएं साइड के जो तत्व होते हैं इनको हम लोग अभिकारक कहते हैं और जो दाहिने साइड के तत्व होते हैं इनको हम प्रतिफल कहते हैं। तो पहला जो पॉइंट्स है कि हमें क्या क्या सूचनाएं मिलती हैं कि यह जो रासायनिक अभिक्रिया रासायनिक समीकरण है वो अभिकारक और प्रतिफलों के संकेत को संकेत की जानकारी हमें देता है। एक रासायनिक समीकरण हमें अभिकारक में कौन कौन से हैं यहाँ पर तत्व, इसके संकेत क्या है और इसके सूत्र क्या है। जैसे नाइट्रोजन है तो इसका एन टू लिखा हुआ है, ये सूत्र जो है ये पहली जानकारी हमको इससे मिलती है। दूसरी जानकारी कि यह बताता है कि अभिक्रिया में कौन कौन से पदार्थ भाग ले रहे हैं और अभिक्रिया के फलस्वरूप कौन कौन से पदार्थ का निर्माण हो रहा है। तो यहाँ अभिक्रिया में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन भाग ले रहे हैं और इसके बाद जो आपका प्रतिफल है वो अमोनिया बन रहा है। ये दूसरा हमें सूचना मिल रहा है। तीसरी सूचना यह मिल रही है कि यह अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारकों के परमाणुओं और अणुओं की अपेक्षा संख्या की जानकारी देता है। जैसे कि इसमें नाइट्रोजन के दो परमाणु हैं, हाइड्रोजन के इसमें छह परमाणु हैं और अमोनिया के इसमें दो अणु हैं। तो रासायनिक अभिक्रिया हमें बताता है कि जो आपका अभिकारक और जो प्रतिफल में है ये इसमें कितने आपके परमाणु हैं और कितने अणु हैं। रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप निर्मित प्रतिफल के परमाणु एवं अणुओं की अपेक्षा संख्या की जानकारी भी देता है कि अभिकारक आपस में जो रासायनिक अभिक्रिया किया और करने के बाद जो प्रतिफल बन रहा है, इस प्रतिफल में भी हमको पता चलता है कि इसमें इसके कितने अणु जो हैं वो बन करके आ रहे हैं। एक रासायनिक इस रासायनिक समीकरण में अभिकारक और प्रतिफल में उनके मोलों की संख्या भी हमें पता चलती है। रासायनिक समीकरण में जैसे नाइट्रोजन के आगे वन लिखा है तो नाइट्रोजन एक मोल है एच टू मतलब हो गया हाइड्रोजन गैस, हाइड्रोजन गैस के आगे तीन लिखा है, इसका मतलब ये तीन मोल है। एन एच थ्री हो गया अमोनिया, अमोनिया के आगे दो लिखा है, इसका मतलब दो मोल अमोनिया है। इसलिए अभिकारक और प्रतिफल के मोलों का अनुपात की जानकारी मिलती है। तो इनके बीच में मोलों का अनुपात क्या है, एक अनुपात तीन अनुपात दो का अनुपात है। अब रासायनिक अभिक्रिया में जो अगला इंफॉर्मेशन है कि रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक और प्रतिफल में जो मोलों का हो गया वो चीज़ बता दिया हमने, और अभिकारक और प्रतिफल के द्रव्यमान द्रव्यमान का भी अनुपात हमें पता चलता है कि यहाँ पर नाइट्रोजन का जो द्रव्यमान होता है वो चौदह होता है, चौदह गुने दो अट्ठाईस होता है। तो नाइट्रोजन का द्रव्यमान, नाइट्रोजन गैस का द्रव्यमान अट्ठाईस हो गया, और three H two O three H two इसका जो द्रव्यमान हो गया वो छः ग्राम हो गया, और टू एन एच थ्री का जो द्रव्यमान हो गया चौंतीस हो गया। इसका मतलब अट्ठाईस अनुपात छः अनुपात चौंतीस इसके द्रव्यमान का जो अनुपात हो गया वो भी हमें एक रासायनिक समीकरण बताता है। क्योंकि यहाँ पर यह गैसीय भी रिएक्शन है, गैसीय समीकरण यहाँ लिखा हुआ है, तो गैसीय समीकरण में हमें इसके प्रतिफल के, इसका जो अभिकारक है और इसका जो प्रतिफल है इसके आयतन की भी जानकारी मिलती है। तो नाइट्रोजन एक है तो ये एक आयतन होगा, हाइड्रोजन गैस तीन है तो ये तीन आयतन होगा, और ये टू एन एच थ्री है तो ये टू आयतन होगा। इसके आयतन की भी जानकारी मिलती है। और एस टी पी का मतलब होता है स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर। तो एस टी पी पर इसका आयतन कितना है, एक आयतन कितना है, तो एस टी पी पे एक आयतन का मान बाईस दशमलव चार लीटर होता है। उसी तरह से तीन आयतन है तो तीन गुने बाईस दशमलव चार लीटर होगा, दो आयतन मतलब दो गुने बाईस दशमलव चार लीटर होगा। तो एक रासायनिक समीकरण हमें लिखा रहता है, तो इस रासायनिक समीकरण से हमें सूचनाएं मिलती हैं कि इसमें कौन कौन से परमाणु आपस में भाग ले रहे हैं और कौन कौन से अणु यहाँ पर बन रहे हैं, परमाणुओं की संख्या क्या है, अणुओं की संख्या क्या है, मोल का अनुपात जो है इस रासायनिक समीकरण में कितना है, फिर इसमें जो इनका द्रव्यमान है, द्रव्यमान का अनुपात कितना है, आयतन का अनुपात कितना है। तो ये जो है वो रासायनिक समीकरण से हमें ये सब सारी सूचनाएं प्राप्त होती हैं। अब जो अगला टॉपिक है रासायनिक समीकरण के उपयोग से लाभ। अब मान लीजिए कि हम लोग रासायनिक समीकरण लिख रहे हैं, ये हमने यहाँ रासायनिक समीकरण, ये जो हमने पहले बताया था रासायनिक समीकरण हमने लिख लिया है, तो इस रासायनिक समीकरण से हमें क्या क्या लाभ हो रहा है, जैसे उसी चीज़ को हम फिर से लिखते हैं।
नाइट्रोजन गैस जो है तीन हाइड्रोजन गैस से अभिक्रिया करके दो अमोनिया गैस बनाता है। तो इसमें रासायनिक समीकरण तो ये हो गया, और इस रासायनिक समीकरण का जब हम उपयोग कर रहे हैं तो इसमें हमको लाभ क्या क्या चीज़ मिल रहा है, लिखने से क्या क्या फायदा है। तो पहला जो है कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया का समीकरण के रूप में निरूपण आसान हो जाता है। अब हम यहाँ पर नाइट्रोजन गैस लिखें, जो कि नाइट्रोजन गैस तीन गुने हाइड्रोजन गैस, तो वो थोड़ा सा बड़ा लग रहा है, लेकिन इसमें वो आसानी से हम लिख रहे हैं। इससे समय का भी बचत होता है और लिखने के लिए कागज़ पर कम स्थान हमको देना पड़ता है। अब दूसरा जो लाभ है रासायनिक समीकरण को इस तरह से लिखने के लिए वो है रासायनिक समीकरण की सहायता से जो प्रतिफल है कि एक निश्चित मात्रा के निर्माण के लिए आवश्यक अभिकारकों के द्रव्यमान की गणना ठीक ठीक से की जा सकती है। कि अगर यहाँ पर प्रतिफल का द्रव्यमान, यहाँ थोड़ा दिखाना चाहें, प्रतिफल का द्रव्यमान अगर चौंतीस ग्राम है तो मान लेते हैं कि अगर यहाँ पर अमोनिया जो बन रहा है हमारा वो चौंतीस ग्राम अमोनिया बन रहा है, तो इसका मतलब है कि ये छः ग्राम आपका हाइड्रोजन ही होगा और नाइट्रोजन जो होगा वो अट्ठाईस ग्राम होगा। अट्ठाईस ग्राम आपका नाइट्रोजन होगा। अगर आप अट्ठाईस ग्राम नाइट्रोजन लेते हैं, छः ग्राम हाइड्रोजन गैस लेते हैं, तभी आपका अमोनिया जो होगा वो चौंतीस ग्राम मिल पाएगा। और अब इसका जो लाभ है, जो आखिरी लाभ हमको रासायनिक समीकरण को लिखने से मिलता है वो है कि संपूर्ण विश्व में एक ही प्रकार के रासायनिक संकेत का उपयोग होता है, अतः वैज्ञानिक को रासायनिक समीकरण की जानकारी प्राप्त करने में किसी प्रकार की कठिनाई नहीं होती है। सभी जगह पूरे वर्ल्ड में, विश्व में कहीं भी चले जाए तो एक रासायनिक समीकरण जो हमने यहाँ लिखा है वो ऐसा नहीं कि इंडिया में ये है तो हम अमेरिका चले जाए तो वो चेंज हो जाएगा। सभी जगह रासायनिक समीकरण ऐसे ही लिखते हैं। तो इसलिए अगर कोई नया समीकरण आता है तो हम पुराने समीकरण की सहायता से नए समीकरण को भी बना सकते हैं या नया चीज़ निकाल सकते हैं। तो आज की क्लासेस में हम लोगों ने समझा कि रासायनिक समीकरण से हमें क्या क्या सूचनाएं मिलती है और रासायनिक समीकरण लिखने से हमको क्या क्या लाभ है। अब हम लोग जो है अगली क्लासेस में रासायनिक समीकरण की सीमाएं क्या होती हैं और रासायनिक समीकरण को अधिक उपयोगी बनाने के लिए हम क्या क्या कर सकते हैं, ये दो टॉपिक जो होगी वो हम लोग अगली क्लासेस में डिस्कस करेंगे। शुक्रिया।